स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। ये हो गया मेरा थर्सडे का अपडेट दिखा रहा हूँ आप लोगों के सामने। और प्रिंटर में धीरे धीरे काम चल रहा है, गाड़ी आगे बढ़ाई जा रही है और मैंने पूरे प्रिंटर में ब्रैकेट्स का व्यवस्था कर लिया है। आ, मैंने बजटिंग जिस टाइम की थी प्रोजेक्ट का, उस टाइम में मैंने ब्रैकेट्स के बारे में ध्यान नहीं दिया था क्योंकि दो सौ तीन सौ रुपये का एक ब्रैकेट आता है, लेकिन इतने ब्रैकेट इसमें लग गए हैं कि हम उसी लगाने में बर्बाद हो जाएंगे। खैर इसीलिए लोग डिज़ाइन करते हैं, उसके बाद बनाते हैं। ये जैसे यहाँ पे एक कॉर्नर में तीन लग रहा है, इस कॉर्नर में तीन लग रहा है, फिर मतलब एक जॉइंट्स आता है जो यहाँ एक बॉक्स रहेगा उससे मतलब ये तीनों में कर लेगा। साइड इफेक्ट, उसके लिए आपको यहाँ पे थ्रेडिंग करवानी होगी, जो कि जिस वेंडर से मैं लेने की कोशिश करूँगा वो करता है थ्रेडिंग, लेकिन उसका एक्स्ट्रा चार्ज करता है। तो पहले तो वो समस्या होगा, प्लस वो ब्लॉक का दाम ये तीनों से ज़्यादा होता है, तो वो करना पड़ेगा। और खूब सारे स्क्रूज़ मुझे ख़रीदने होंगे जो मतलब ये टी स्लॉट पे काम कर सकें, खूब सारे मुझे स्लॉट चाहिए होंगे। तो मतलब बम बम खर्चा होने वाला है इसको बनाने में। आ, लेकिन कल मैंने नोटिस किया कि इस साइज़ का प्रिंटर यानी कि 300 मिलीमीटर का जो प्रिंटर है वो सब जनरली 50 से 60 का आता है। एक प्रिंटर है जो शायद सी आर टेन के साथ छेड़खानी करके बनाया हुआ है, जो 400 मिलीमीटर पचास हज़ार में दे देता है। तो ये तो उससे ज़्यादा ही खाएगा, लेकिन ये बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और आप देख सकते हैं लीनियर बेरिंग्स लगा चुका हूँ हर जगह पे, और आ, मैंने जेड एक्सिस का भी काम स्टार्ट कर दिया है। ये ऐसे जेड एक्सिस रहेगा, ये बेरिंग्स रहेगा। ऑब्वियसली यहाँ पे मतलब टॉप में माउंटेड मोटर माउंट रहेगा, मोटर ऐसे लटका हुआ रहेगा। मोटर को माउंटिंग के लिए मैं इस तरह का प्लेट इस्तेमाल करूँगा। टॉप में मोटर रहेगा, यानी कि इस जगह पे मोटर रहेगा, आ, मतलब ब्रैकेट रहेगा और मोटर ऐसे लटका रहेगा। तो मतलब देखने पे ये इस तरह का लगेगा। ये तिगड़म हम करने वाले हैं। अब ये सब तो एक पत, एक स्टेप तक बात हो गया, लेकिन जो मेन खर्चा आता है ये तो सिर्फ फ्रेमिंग हो गया, ये कोई ज़्यादा हुआ वाला चीज़ नहीं है कि कोई भी बना सकता है। मेन है मुझे एक्सट्रूडर बनाना है इसके लिए अपने से कस्टम। तो एक्सट्रूडर के बारे में कल हमने एक फ्रेंड से काउंसलिंग की, मतलब वो भी इंटरेस्टेड है इस सब चीज़ में। तो काफ़ी डिस्कशन के बाद हिसाब बना कि वही सबसे ज़्यादा फजीहत वाला पार्ट होने वाला है कि जैसे कि Hemera के बारे में बात करें, ये सबसे एडवांस एक्सट्रूडर है, मतलब जाम बहुत होता है फॉर सम रीज़न, लेकिन ये सबसे मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट है, सारे फीचर्स हैं जो मुझे चाहिए, लेकिन इसका दाम साढ़े आठ हज़ार रुपये एक पीस का, प्लस इंडिया में मिलता भी नहीं है, तो उसके बारे में तो बात ही नहीं करना है। लेकिन मतलब आप देख सकते हैं ये पूरा यूनिट जो है ये बहुत सारा काम एक साथ करता है। जैसे कि अगर आप Hemera को पूरा अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा ये स्टेप डाउन कर रहा है, यानी कि स्टेपर मोटर का टॉर्क बढ़ा दे रहा है, पहला वो काफ़ी फायदेमंद होता है। दूसरा ये डायरेक्ट ड्राइव है, यानी कि कोई बोर्डन ट्यूब नहीं है, तो ये फ्लेक्सिबल फिलामेंट के लिए बम बम है, वो भी बहुत बढ़िया बात है। और इसका हीट सिंक अलग से नहीं है, ये मतलब ऐसा नहीं है नीचे लटका हुआ एक्स्ट्रा चीज़ है जो हीट सिंक जैसा बिहेव करे, जो कि आप देख सकते हैं। ये डायरेक्ट ड्राइव ये भी है, लेकिन हीट सिंक इसका नीचे है और उसके नीचे नोज़ल है, तो नोज़ल आपके मेन फ्रेम से जितना दूर रहेगा ये उतना ज़्यादा वाइब्रेट करेगा, ऑसिलेट करेगा। आप उसको चाहेंगे एकदम नज़दीक रख सके, एकदम जितना मतलब अगर ये आपका बेरिंग सरफेस है तो उससे एक इंच की मतलब एक बित्ता का दूरी पर अगर आप रखते हैं तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेट, उसको कम आधा कर देते हैं कम वाइब्रेट करेगा। इसीलिए इसको एकदम छोटा रखने के लिए Hemera के डिज़ाइन में ये किया गया था। अब समस्या ये है कि Hemera ऐसा डिज़ाइन किया गया कि सिंगल एक्सट्रूडर के लिए बम बम है, लेकिन दो नहीं लगा सकते। मतलब दो को अगर ऐसे आप लगाते हैं, प्रॉब्लम है कि दोनों का कूलिंग फ़ैन हिट करने लगे एक दूसरे को, वो बना नहीं उस तरह से। और और ये मतलब एरिया भी मुझे अच्छा नहीं लगा कूलिंग फ़ैन के लिए, क्योंकि वो छोटा एरिया है, मतलब मोटर के साइड में जाओ ना, जितना लंबा करना कर सकते हैं और ज़्यादा कूलिंग फैन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं खुद से डिज़ाइन करूँगा, वहीं पे अभी लटकाऊँ, मतलब एक रफ आइडिया लेना है। और खूब सारे मतलब एक्चुअल डिज़ाइनिंग में समझ में आ रहा है मुझे खूब सारे कस्टम पार्ट्स बनाने पड़ेंगे, जैसे कि ये बेड फ्रेम है, बेड के अंदर अगर आप जाके देखना चाहें तो बॉडीज़ के अंदर बेड फ्रेम जो है आइसोलेट होगा, बेड फ्रेम देख सकते हैं, ये मुझे कस्टम बनाना पड़ेगा ऑब्वियसली, इसमें होल्स ड्रिल करने हैं ताकि बेरिंग ब्लॉक्स लग सके। तो ये काफ़ी कस्टम वाला चीज़ है, पतला मेटल से नहीं बना सकते, नहीं तो ये फ्लेक्सी करता रह जाएगा, मोटे से बनाना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा मोटा कर दिया तो वजन बहुत बढ़ जाएगा। तो ये एक फजीयत वाला चीज़ है, तो ये तो करना ही है, तिगड़म लगा के कैसे भी ना कैसे करके करना ही है इसको। इसके बाद दूसरा होगा ये मोटर प्लेट, ये जी एक्सिस के, जी एक्सिस बोल रहा हूँ, ये हो गया मेरा वाई एक्सिस के लिए मोटर माउंटिंग प्लेट है। और ये आप देख सकते होंगे ये इंटरफियर कर रहा है। थैंकफुली अगर अभी हम प्रिंटर ऐसे ही बना दें तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये इंसुलेशन मटेरियल पे हिट कर रहा है, ना कि मतलब ये हो गया मेरा एल्युमिनियम बिल्ड प्लेट, ये हो गया सिलिकॉन हीटर, ये हो गया इंसुलेशन। तो ये इंसुलेशन से हिट करेगा, मतलब इंसुलेशन काट सकते हैं उस जगह पे, लेकिन हम वो करना नहीं चाहते। तो डिज़ाइन को और फाइन ट्यून अगर करेंगे, जैसे बॉडी को हाइड कर देते हैं, और बॉडी में तो सारा है, central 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 area hide कर देते हैं। चलो इसको हम ऑर्थोग्राफिक में देखते हैं ताकि ज़्यादा क्लियरली दिखे। तो काफ़ी जगह है, मतलब हम ये और नीचे ला सकते हैं। मोटर इस जगह में फिट नहीं होगा क्योंकि मोटर 42 बाई 42 है, ये जगह है ट्वेंटी, मतलब 40 बाई 40 आराम से फिट हो जाता है 20 है। तो मोटर को हम अगर और नीचे करते हैं तो ये क्लियरेंस मिल जाएगा। यहाँ पे हमारे एक फ्रेंड बोल रहे हैं कि ड्रिल ड्रिलिंग करना मेरे होम टाउन में कोई असंभव वाली बात नहीं, ड्रिल हो जाएगा, तो वो कर सकते हैं। तो ऐसे ही करके धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस किया जा रहा है, गाड़ी बढ़ाई जा रही है। तो अभी जितना रफ एस्टिमेट है 50 तो मिनिमम क्रॉस करेगा। आ, लेकिन हाँ, मुझे काफ़ी सारे इंडियन वेंडर्स मिल रहे हैं, अब पता नहीं वो कितने रिलायबल है, कितने भरोसेमंद है, पैसा लेके सामान देंगे कि नहीं नहीं पता, लेकिन इंडियंस हैं तो ट्राई मारेंगे। एक तो यूपी में है, एक तो मुंबई में है, तो देखते हैं। तो ये था मेरा एक माइनर अपडेट। और आप लोगों को लग रहा हो यार ये तो थोड़ा बोरिंग हो गया, पर ऐसे ही होता है भाई, बनाने टाइम ऐसा ही काम चलेगा, परत दर परत बनाने में टाइम लगता है। हम मतलब यूट्यूबर्स वाले को देख रहे थे जो बेल्ट ग्राइंडर अगर आप टाइप कीजिएगा तो खूब बम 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 बना रहे हैं, उस पर सबको बोलता है साइड में काम करके एक साल लगा डिज़ाइन करने में। अब हमको अब समझ में आ रहा है क्यों इतना टाइम लगता है। तो मैंने तो पूरा एक हफ्ता सिर्फ इसी को दिया, तब भी मतलब अभी एक्सट्रूडर के बारे में मेरा कुछ नहीं हुआ है, और कितने कस्टम पार्ट्स लगाने पड़ेंगे उससे भी मुझे डर लग रहा है, और अभी ऊपर में इलेक्ट्रॉनिक्स बॉक्स बनाया ही नहीं है। तो ये लंबा लंबा रेस होने वाला है। तो इसी के साथ इस वीडियो का अंत करते हैं। अगर आपको ये अपडेट अच्छा लगा हो लाइक कर दें, दोस्तों से शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल दबा देकर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।